Assalamualaikum मेरे अजीज हमवतों, मेरा नाम है साथ और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं Xiaomi Mi के नए flagship phone Xiaomi Mi Mix 2S के बारे में Xiaomi जैसे अपने अच्छे budget phones की वज़े से जाना चाता है उसी तरह अपने Xiaomi Mi Mix की लाइनप flagship phones के वज़े से भी जाना चाता है कुछ अर्सा पहले Xiaomi ने Mi Mix release किया था और उसको कई ज्यादा awards उसके design की वज़े से मिले थे जब बड़ी screens मलब के bezel-less screens के बारे में लोग सोच भी नहीं रहते उस टाइम पे Xiaomi ने bezel-less display लेकर आया था 18-9 की screen और बिल्कुल bezel-less display essential phone जैसा display लेकर आया था और उसी वज़ा से उसे Mi Mix के original model के उपर काफी ज़्यादा awards भी मिले अब 2013 के अंदर Xiaomi ने release किया है अपना Mi Mix 2S after September में Mi Mix 2 release किया था उसके 6 मीने बाद ही Mi Mix 2S को release कर दिया गया है अब Mi Mix 2 और Mi Mix 2S के अंदर काफी ज़्यादा difference हमें देखने को मिल रहा है इसके अंदर काफी ज़्यादा चीज़ें update होई है तो इसलिए पहले हम इसकी specification देख लते हैं Xiaomi का जो सबसे बड़ा highlight होता है वो होती है इसकी screen और यहाँ पर Xiaomi ने हमें disappoint नहीं किया और Mi Mix 2S के अंदर भी हमें बहुत अच्छी screen देखने को मिली इसके अंदर हमें 18 ratio 9 की full HD screen देखने को मिलती है जिसमें अब साइडों पे bezels थोड़े से नजर आने लगे हैं अब यह बात जो Mi Mix का original model था उसके अंदर screen बिलकुल आपको top तक मिलती थी मगर अब Mi Mix 2S को अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर हमें थोड़ी सी जो है model से दूसी चीज जो इस spoon में हमें थोड़ी सी different दखाई देती है वो इसकी build quality है अब पराने Xiaomi Mi Mix का जो form factor था वो थोड़ा सा square था अब Xiaomi Mi Mix 2S अगर आप देखें तो यह थोड़ा सा round shape के अंदर हमें देखने को मिल गया और इसकी overall build quality के अंदर भी थोड़ा सा फरक आया है 2 या pixel XL 2 के अंदर हमें देखने को मिल जाता है यह एक plastic है जो थोड़ा सा shine करता है दिखने में यह plastic है मगर obviously यह एक flagship phone है इसका हमारा build quality होगा वो काफी high end होने वाला है बैक पर आपको fingerprint sensor देखने को मिलता है और जो दूसरी main highlight Mi Mix 2S की हमें देखने को मिल रही है वो है इसका camera अब camera की जो notch है यह आप कहा सकते है camera placement जो है वो थोड़ी सी familiar देखने को मिल रही है यह आपको iPhone X के अंदर भी बिल्कुल ऐसी एक camera placement भी देखने को मिल रही थी मगर इसके अंदर कहा जा सकता है कि Xiaomi ने बहुत ज़्यादा काम किया है इसके camera के उपर इसके अंदर आपको dual camera क technology देखने को मिल जाती है जो पराने Xiaomi के Mi Mix के models के अंदर नहीं मिलती थी इसके अंदर जो पैदा camera है वो 12 Megapixel का है जिसके अंदर आपको telephoto lens भी मिल जाता है इसके अंदर आपको portrait mode भी देखने को मिल जाता है wide angle photos देखने को मिल जाती है आप बस यह कह सकते हैं कि on and all यह की technology को इसके अंदर हमें Xiaomi की तरफ से पहली दफ़ा dual autofocus dual pixel autofocus देखने को मिल रहा है जिससे phone का जो autofocus होता है वो काफी तेज हो जाता है और आप phone के उपर चीजों को ज्यादा जो है focus कर सकते हो और पीछे से background जल्दी blur हो जाता है यह technology जो है Samsung 7 Edge के time से use कर रहा है और यह focus क out of the box आपको पास Android 8.0 के साथ आ रहा है इसके उपर जो skin आपको देखने वाली मिलेगी जो Xiaomi की अपनी जो skin होती है वो होती है MIUI 9.5 की आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगी अब बहुत सी जगह पर MIUI जो है बहुत ज़्यादा user friendly भी है और कहीं जगह पर phone को slow down भी कर द दता है तो यहाँ पर देखना पड़ेगा कि MIUI 9.5 जो है वो किस तरह integrate किया गया है Mi Mix 2S की performance के साथ अगर इसके core अंदर की chipset की बात करें तो इधर आपको Snapdragon 845 का processor देखने को मिलेगा RAM की बात की जाए तो इसमें आपको दो variant मिलेंगे हमेशा Xiaomi आपको option देता है तो इधर भी आपको option मिलेंगे इसके अंदर आपको 8GB का 256GB वाला भी model देखेगा और 6GB RAM के साथ आपको 128GB या 64GB वाला भी model देखने को यहाँ पर मिल जाएगा इसकी बात करें जाए चार्जिंग पोर्ट की इसके अंदर भी बेतरी आई है इसके अंदर आपका Qualcomm का fast charging की नए technology लगाई गई है और यह phone जो है wireless charging भी support करता है याद रखाजाए इस phone के अंदर आपको wireless charging की option पहली दफ़ा देखने को मिल रही है Xiaomi की तरफ से price point की बात कीज़े तो कहा जा रहा है इसका price कम असकम $500 तक हो सकता है जो के 60 to 65,000 रुपीस बनता है अब इंडिया या पाकिस्तान के अंदर availability की बात कीज़े तो यह थोड़े अरसे बात आएगा क्योंकि यह phone अभी चाइना में next week launch होना है और उसके next week या उसके next week में इंड या इसके अंदर तो मैं expect करता हूं कि यह phone कम असकम April के अंदर इशिया में अंदर या इंडिया या पाकिस्तान वाले region के अंदर यहां पर आ जाएगा मुझे जो phone में जो थोड़ी सी खामिया लगी है वो इसकी screen ही लगी है कि जो Mi Mix का signature style था signature move था जैसे पूरी bezel essential phone की तरह क screen अब वो थोड़ी सी काम कर दी गई है तो Mi Mix की look जो है अब वो किसी Oppo के 18-9 वाले phone से थोड़ी सी मिलने लग गई है मैं यह नहीं कहा रहा कि इसकी look बहुत बुरी है या अच्छी नहीं है मगर इसकी look थोड़ी सी change हो गई है अपने पुराने model से और साथ में जो पीछे camera placement है वो थोड़ी सी copy लगती है iPhone X की अगर आप phone को उल्टा पकड़ेंगे तो लोग पहले यही संज़ें कि आपना iPhone X को ही पकड़ाव है तो यह दो तीन चीजे है और एक इसकी build quality में पीछे जो शाइननेस है वो थोड़ा सा cheap सा लोग देती है इस phone को तो यह दो तीन ऐसे points है जो के हर phone के अंदर ही होते है छोटी मोटी खामिया और यह खामिया थोड़ी सी मुझे लगी जो मैं चाता था आप लोगों को बताना I hope आपको यह phone अच्छा लगा होगा आपको वीडियो भी अच्छी लगी होगी आप मुझे नीचे comment section में बताएगा कि आपको यह phone पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो like का button दबा तो नीचे comment में बताना मेरी वीडियो क्यों अच्छी या नहीं अच्छी लगी दोनों रीजन मुझे नीचे बताएगा I hope आप लोग मुझे इसी तरह support करते रहेंगे मेरी वीडियो को like करते रहेंगे और इसी तरह मेर पाकिस्तान जिन्दबाद